मानावता के दुस्मन देशों में जर्मनी का नाम पहला नमबर पे आता है पूरे मानावता का दुस्मन है परतम विजजुद इसी की वज़ा से हुगा दूसरा विजजुद भी इसी की वज़ा से हुगा अब तीसरा विजजुद भी होगा तो इसी की वज़ा से होगा इसको कीड़ा है लिडर्शिप का कीड़ा है जर्मनी की इस वक्त जो एकनोमी है खस्ता हाल है खस्ता हाल होने के बावजूत भी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 25 देशों का जो नाटोफ सदसे हैं 25 देश ठीक है अब यहाँ पे 10,000 सैनिक और 800 ए साइज माना जा रहा है यह नाटो सदस्यों की तरब से इस 25 में से 23 देश नाटो के हैं और दो देश गैर नाटो सदस्य हैं बारी बारी से बताऊंगा यह जो एरफोर्स की ड्रील हो रही है जर्मनी में हो रही है नाटो क्या है 4 अपरिल 1999 को इसकी अस्थापना की गए थी North Atlantic Treaty Organization USSR Union Soviet Socialist Republic जो रूस था उसको रोकने के लिए यानि सामयवादी विचारधारा का इस इलागे में प्रसार ना हो यह जो USSR पूराना था इसके विचार सामयवादी विचारों का कम्मिजिम का इस तर से इस तरफ पस्मी यूरोप में प्रसार ना हो इसको रोकने के लिए Atlantic यह नाटो के जितने भी देश हैं इसको बनाई गई थी अब समस्या क्या हो रहा है कि जब यहां पर अभी देखे नाटो में कुल मिला के 31 सदर से हैं यह रूस और चीन दोनों को ही चुनाती देता है यूकरेन की मलत कर ही रहे हैं जापान और स्वीडेन जो गैर नाटो ले रहे हैं जर्मनी के जो एकनोमी है बहुत ही खस्ता हाल है हमले की लेकिन प्लानिंग में पूरी तरह से आगे है प्रथम सेकेंड अब यहां त्रीसा तीसरा जो भी स्विजिद होगा उसमें भी जर्मनी का बहुत बड़ा इसका हाथ होगा इसको लीडर्सिप का बहुत इसको बताते हैं अब यहां पर हम लोग देखेंगे जापान को सबसे फ़ले देखते हैं जापान यहां पर है तो जापान के साथ समस्या क्या जापान के साथ समस्या क्या है यह देखिए इधर रूस से सीमा लगता है तो रूस भी अक्सर इसको धमकाते रहता है इधर उत्तर कुरिया है अक्सर इसको उपर से मिसाइल परिक्षन करते रहता है तो यहां उत्तर कुरिया जो मिसाइल परिक्षन कोड़ता है यहां तो इस पे 1945 में आप देख सकते हैं कि हिरो सीमा नागा साके पर परमानुबम गिर चुके हैं वो युद्ध लड़ना भी नहीं चाहता वो भी इन तीनों की वज़े से रूस के उतर कोरिया चीन की वज़े से अब खुल कर नाटो पलस का यहां पर टोपियो में मुख्याले खुलवा चुका है पूरी तरह से खुलवा चुका है और इस वार फेर में हिस्सा ले रहा है ठीक है अब यहां पर देखिएगा कि जापान ने साफ कर दिया है कि वो तयार है वार एक्सरसाइज के लिए क्योंकि लोगों की रक्षा करना बहुत जरूरी है यहां लोगों की रक्षा क पोजिशन दे किये अब ये कह रहा है कि हम रूस पे हमला करेंगे क्यों क्योंकि अभी तक counter offensive action against Russia अभी तक defensive यानि बचाव कर रहे थे अब क्या है offensive यानि कि जिन इलाकों में रसियन का कबजा है वहाँ घुश कर ये फिर से करने की कोशिस करेंगे युकरियन यहां है तो मास्कों पे ड्रोन हमले लगातार जारी है बार बार मास्कों या क्रिमनी लिए पूतिन चिता रहा है कि मास्कों पे इस तरब से attack मत करो वरणा भूत ही गंभी नुपसान पहुंचे यूक्रेन को लेकिन फिर भी यह जलेंस्की है समझ नहीं रहा है निश्चित रूप से रूस ने ही यूक्रेन का डैम तोड़ा है ठीक है जो नुवा करके थी निपर नदी पे और डैम इसी ने तोड़ा है यूक्रेन की फोर्स रूस के अंदर ना आपाए आम जन इससे ने उसे तोड़ दिया तो पूरा पानी पानी है तो यूक्रेन की सोन से ना कहीं न कहीं इस इलाके से टैंक वैंक आर्मी पार करने में दिकत होगी तो यह अब जो जा रहा है यह आपको ओफेंसिव एक्शन का तो यह रूस में अभी घुंस नहीं पाएंगे इसलिए रूस